हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं इन शेहरों में दिन के साथ ही रात में भी हीट वेव चलने लगी है अनुमान है कि 14 माई तक राजस्थान में जबरदस्त गर्मी पड़ेगी 14 जिलों में गरम हवा के थपेड़े लोगों को परिशान करेंगे इन जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है जैपुर मौसम केंदर के अनुसार मंगलवार को जैपुर कोटा नागोर समें 14 जिलों में दिन का अधिकतम तापमान 44 डिग्री सेल्शेस से उपर रेकॉर्ड किया गया है जैपुर में सुबग 11 बजे के बाद से ही लू चलने लगी दोपहर 12 बजे तक सडकों पर सन्नाटा पसरने लगा कूलर AC भी अब बेअसर होने लगे हैं जोथपूर, बिकानेर, चूरू, गंगानगर, नागोर, डुंगरपूर, जालोर और पिलानी में दिन का अधिकतम तापमान 45 डिग्री सेल्शेस से उपर रहा है और सबसे गरम दिन जालोर में रहा है यहां का अधिकतम तापमान 46.3 डिग्री सेल्शेस दर्स किया गया है जैपूर, उदैपूर, फलोदी, भिलवाडा में रात का नियूनतम तापमान 30 डिग्री से उपर रहने लगा है इसके चलते रात में भी लू का एसास हो रहा है बासवाडा में सोमवार रात को नियूनतम तापमान 33.6 और उदैपूर में 31.3 डिग्री सेल्शेस रहा ऐसे में 11 से 14 मई तक राज्ये में तेज गर्मी के साथ ही हीट वेव चलने के आशंका है इस दोरान सबसे जादा गरम हवा का प्रभाव विकानेर, चुरू, हनुमानगर, गंगानगर और जुन-जुनू एरिया में रहेगा इन जिलों के अलावा मौसम विभाग ने अलवर, भरतपर, कोटा, बूंदी, बारा, डुंगरपुर, धौलपुर, सवायमादुपुर और बासवाड़ा में भी तेज हीट वेव चलने का येलो अलर्ट जारी किया है पंद्रा मई से राज्य में हीट वेव से थोड़ी राहत मिलने की संभावना है किन्तु दापमान में कोई खास बदला नहीं आएगा जागरुक टिवी के लिए बार मेर से ठाकरा राम मेगवाल की रिपोर्ट